और एक बड़ी खबर बागमारा से सामने आ रही है दो पक्षों में जम कर मार पीट हुई है बोतल और पत्थरों से हमला किया गया है घटना में आदा दर्जन लोग घायल बताये जा रहे हैं घायलों को पास के नर्सिंग होम में भरती कराया गया है दो की स्थिती गंभीर है नमाज अदा करने के वक्त हुई घटना पुरारी रंजिश की वज़े से घटना को दिया गया है अंजाम मदवन थाना शेत्र के खरखरी बस्ती की अपूरी घटना बताई जा रही है इस वक्त की बड़ी खबर बागमारा में दो घुटों में हिंसक जड़प हुई है इस और इसी खबर पर पूरी जानकारी के साथ हमारे समवाद दाता अशोक फोन लाइन पर बने हुए है अशोक दो गुटों में हिंसक जड़प हुई पत्थर भी चले है लाटिया भी चली है और आदा दर्जन से अधिक लोग गंभी रुप से घाल बता जा रहे है पूरी जा अशोक दो गजा जाता है यह जो नियोजित हमला है तो कि पत्कर और बोतल पहले से च्छत पर जमाद किया गया थे और उनके दोरा आचानक हमला शुरू कर दिया गया है आप उसी रंजीत बताई जारी है पिछले हपते जो रमजान के वक्त जुमा का नमाज अदा किया गय उसे दवा दिया गया था लेकिन आज हुआ जो बवाल था आज उबर कर सामने आ गया है करीबन आदा देजन लोग बूरी तरह गाया है इस पूरे मामले में फिलाल पुलिस की और से क्या कुछ एक्शन लिया गया है घटना असल पर लगवर साथ से आठ ठानों की बल वहां मौजूद है और वर्य दिकारियों के भी आने की सुचना है जिसें से घटना के जो भी आरोपी सामने आ रहे हैं उन्हें पकरने का परियास विजारी किया गया है लगतार सात्यमारी सल रही है हलाकि यह क्लियर नहीं हो पाया आजिता कि आप सी रंजीस जो भी थिया रंजी हम आप से लेते रहेंगे फिलाल अपने दर्शकों को बता दे बाग मारा में दो गुटों में हिंसक जड़प हुई है इस जड़प में आदर दर्जन से अधीक लोग हायल बताया जा रहे फिलाल पुलिस मौके पर पहुँच गई और मामले की जांच में जूटी है कि जड़प हुआ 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 है